हेलो दोस्तों, तो आपका Navdeep Study में स्वागत है। और आज हम देखेंगे कि एसएससी के जो डिस्ट्रिक्ट descriptive टेस्ट होने वाले हैं, ठीक है, किसका किसका descriptive होने वाला है, CGL का होने वाला है, CHSL का और MTS का, ठीक है। तो उसकी स्ट्रेटजी देखेंगे कैसे क्या करना है और मैंने 70 प्लस कैसे, हाँ मेरे 70 प्लस कैसे आया descriptive, तो मैं अपनी पूरी स्ट्रेटजी बताऊंगा आज आपको कि कैसे स्कोर करना है। तो आप एंड तक वीडियो को देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा वीडियो देख के और आपको बहुत मोटिवेशन भी मिलेगा। और बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स मैंने बताए हैं जो descriptive के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। और descriptive भी के साथ में तैयारी करते रहिए क्योंकि CGL का उनतीस जनवरी को है, अट्ठाईस उनतीस जनवरी को है, फिर छः फरवरी को उसका descriptive है। तो लगभग चार पाँच दिन का ही टाइम मिलेगा आपको, ज़्यादा नहीं मिलेगा अगर आपका आउट ऑफ स्टेशन पड़ता है एग्ज़ाम तो, ठीक है। तो इसलिए अभी से इस तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। और CHSL का भी जनवरी में ही है इसलिए, और MTS का भी हो जाएगा। तो देखते हैं अपन कौन कौन से पॉइंट अपन को ज़रूरी है descriptive के लिए, 70 प्लस कैसे स्कोर करें। और एंड तक देखना, मैं अपना स्कोर कार्ड भी आपको दिखाऊंगा कि 70 प्लस आए हैं, क्योंकि प्रूफ ज़रूरी होता है आजकल सबके लिए। चलो अपन देखते हैं। अब तो पहले क्या करना है आपको, पहले तो एक आपको कॉपी बनाना है या एक रजिस्टर बनाना है। बातें बस आप सुनते रहना एंड तक, आपको पॉइंट अच्छे लगेंगे। एक कॉपी ज़रूर बनाना, ये नहीं पीडीएफ से मत पढ़ना, पीडीएफ से आप नहीं पढ़ना, मैं बोल रहा हूँ इसके लिए। आप एक कॉपी बनाइए अपनी, नई लेके आइए, कॉपी बनाइए। पहले जो दो पेज होंगे ना, फर्स्ट दो पेज, फर्स्ट दो पेज छोड़ देना, फिर नेक्स्ट से स्टार्ट करना। और फर्स्ट दो पेज में आप क्या करना, टॉपिक लिखना, सारे लाइन से, लाइन से टॉपिक लिखना, जो जो आप पढ़ने वाले हो या रजिस्टर में आप लिखोगे तो सारे टॉपिक लिखना, ठीक है। और जो टॉपिक फर्स्ट लिखा होगा वही स्टार्ट करना, ठीक है। तो ऐसे ऐसे सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे आपके, और आप आगे भी आगे भी पढ़ सकोगे कि कौन कौन से मैंने टॉपिक लिख लिए हैं। तो जो टॉपिक आप फर्स्ट लिखो तो उसको फिर पूरा अंदर राइट डाउन कर लेना, फिर सेकंड लिखो तो फिर राइट डाउन कर लेना। तो ऐसे ऐसे आपकी रिटर्न की भी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपकी राइटिंग भी अच्छी होगी, क्योंकि अब एसएससी वाले अपन कंटिन्यू लिखते नहीं है, थोड़ा बहुत लिखते हैं, तो राइटिंग अभी बहुत दिनों से लिखा नहीं होता, तो राइटिंग भी थोड़ा वो इशू आ जाता है, इसलिए तो डेली आप प्रैक्टिस करना। और पहला पॉइंट हो गया, एक रजिस्टर बनाना है आपको अभी से ही, और ऑल द इम्पोर्टेंट टॉपिक, तो फर्स्ट दो पेज पे तो इंपॉर्टेंट टॉपिक लिखना है आपको उस पर, ठीक है। और अंदर अब पूरा मैटर लिखना है उसका, ठीक है। और थर्ड पॉइंट हो गया, उसको रिवाइज़ करना है डेली, डेली पढ़ना है आपको सुबह मॉर्निंग में या जब भी आपको टाइम मिले, जब भी सही लगता है, एक बार सब टॉपिक को रिवाइज़ कर लीजिए। और ये आपको एग्ज़ाम तक करना है, और आप इससे बहुत फ़ायदा होता है, मैंने भी ऐसे किया था, मैंने भी एक रजिस्टर बनाया था, सारे टॉपिक लिखे उस पर पहले और फिर उसको रिवीजन करता था मैं डेली। बहुत फ़ायदा होता है इससे, मैं बता रहा हूँ। जो जो ऑलरेडी दे चुका है उसको पता होगा कैसे क्या करना है, जो नए हैं उनके लिए बता देता हूँ मैं। और आप ना टॉपिक कुछ फिक्स कर लेना, आप ये नहीं है कि कोई वीडियो देख लिया तो उसका एक टॉपिक लिख लिया, फिर कोई वीडियो देख लिया फिर उसके टॉपिक लिख लिए। ऐसे तो आप टॉपिक करोगे तो ऐसे तो हंड्रेड प्लस टॉपिक हो जाएंगे और ऐसे तो आप लिखते ही रहोगे और descriptive टेस्ट भी आ जाएगा। आप अपने टॉपिक फिक्स कर लो कि अपन को बीस टॉपिक पढ़ना है ये वाले, तो और ऐसे टॉपिक सेलेक्ट करो जिससे कि आप वहाँ पे अगर उससे रिलेटेड कुछ भी आता है तो वो पॉइंट्स आप उसमें भी कवर कर लो, ठीक है। तो ऐसे ट्वेंटी ऐसे आपको बेस्ट टॉपिक सेलेक्ट करना है कि आपको लगे कि हाँ इसके मैं पॉइंट इस वाले में भी लिख सकता हूँ, इसके कुछ पॉइंट मैं इसमें भी लिख सकता हूँ, तो उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है। और ज़्यादा मत पढ़ना कि आप सौ प्लस टॉपिक कर रहे हो और कुछ नहीं होगा उससे। बीस टॉपिक करो और बढ़िया से करो। और ये अपने टॉपिक फिक्स हो गए, ठीक है। टॉपिक फिक्स करके रखना, कम से कम ट्वेंटी प्लस या ट्वेंटी फाइव तक आप कर सकते हो फिक्स टॉपिक। ऐसे टॉपिक करना जो सब कवर करे। और फिक्स मीडियम ऑफ descriptive, और अपना मीडियम भी अभी फिक्स कर लेना कि आपको इंग्लिश में देना है कि हिंदी में देना है। वहाँ पे आप किस पे टिक कर, और टिक ज़रूर करके आना आगे, अगर टिक करके नहीं आओगे तो कॉपी चेक नहीं होती, फिर आपको ज़ीरो मार्क्स मिलेगा, ठीक है। तो टिक ज़रूर करके आना इंग्लिश में कि हिंदी में। और इंग्लिश और हिंदी अभी फिक्स कर लेना, अगर आपको हिंदी में देना है तो रजिस्टर में हिंदी में लिखना पूरा, और इंग्लिश में देना है तो इंग्लिश में लिखना, ठीक है। क्योंकि एंड टाइम पे आप चेंज करोगे तो बहुत प्रॉब्लम होती है और पॉइंट्स भी याद नहीं रहते। और जब आप टॉपिक बनाओ तो आप ये नहीं है कि आप यूट्यूब पे कोई पढ़ा रहा है तो उसके वीडियो देख रहे हो और वही आप नोट डाउन कर ले रहे हो, ठीक है। अपना अच्छे से अपने टॉपिक बनाना और उसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों सोर्सेज यूज़ करना टॉपिक बनाने में, जो मैटर बनाओगे उसका तो दोनों करना, ठीक है। तो कौन कौन से यूज़ करना है अपन को, ऑनलाइन भी देखना है कुछ और ऑफलाइन भी देखना है। ये मैं बताऊंगा ऑफलाइन के लिए बुक भी बताऊंगा आपको कौन सी बुक लेना है, मैंने ली थी वो बुक। और देखिए अगर आप रिवीजन कर लो, ठीक है, फिर आप जैसे एक डे वन डे फिक्स कर लेना अपना, जैसे कि मंडे फिक्स कर लिया मंडे, फिर दो दिन छोड़ के फिर थर्सडे फिक्स कर लिया, फिर संडे फिक्स कर लिया, ऐसे ऐसे गैप में आप एक डे फिक्स कर लेना कि उस दिन अपन को मॉर्निंग में एक घंटा लिखना है, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपकी लिखने की भी प्रैक्टिस होगी और वहाँ पे जब आप जाओगे तो इतने प्रेशर रहता है तो आप नर्वस नहीं होगे और अच्छी तरह आप लिख के आओगे। तो डेली प्रैक्टिस कर लेना, लिमिटेड टाइम लगा के, एक घंटे का टाइम लगा के कोई भी एक टॉपिक ले लेना जो आपने रजिस्टर में लिखे हो उसमें से, और उस पर लिखना स्टार्ट कर देना। फिर आप चेक कर लेना कि आपने कितने पॉइंट सही लिखे, कितने याद रहे। तो ये बहुत फ़ायदा हुआ इससे आपको, अगर आप रेगुलर करते रहोगे।
और हाँ, क्या होगा, और जब आप टॉपिक बनाओ तो देखो इसमें लिखा write point wise, don't write unnecessary point, कुछ भी फालतू पॉइंट नहीं लिखना, ओनली पॉइंट वाइज बनाना। जैसे एक टॉपिक लिया आपने एजुकेशन सिस्टम, तो एजुकेशन सिस्टम कब हुआ, ये हुआ, ऐसे अच्छा पॉइंट वाइज लिखना, एक दो तीन ऐसे पॉइंट वाइज। तो जब आप फाइनल पेपर देने जाओगे ना तो आपको पॉइंट ही याद रह जाएंगे। अगर आप पूरा पैराग्राफ पढ़ोगे ना ऐसे तो आपको याद नहीं रहेगा, पॉइंट पॉइंट याद रहेंगे और वो पॉइंट से अपन कुछ एक दो लाइन ऐड करके पैराग्राफ बना देते हैं। तो पॉइंट वाइज लिखना तो आपको बहुत अच्छा रहेगा। और आपने मैटर में क्या करना, फैक्ट्स लेके आना, क्या क्या है जो इम्पोर्टेंट है वो, डेट, अगर कोई योजना वगैरह आ जाती है कुछ भी है तो कब हुआ, कहाँ से हुआ, प्लेस, ठीक है, और कुछ भी होता है। और क्वार्ट लेके आना बढ़िया बढ़िया उसमें। और जब भी आप कुछ भी लिखो, जैसे स्टार्ट करो, जैसे एजुकेशन, तो एजुकेशन में किस किसका अच्छा है, एजुकेशन में भी भीमराव अंबेडकर जी का बहुत अच्छा है, तो कुछ भी आप लिखो कि उन्होंने ऐसा क्या है, उन्होंने ऐसा क्या है, तो उनका नाम ज़रूर लिखना आगे। और, और दो तीन नाम ऐसे हैं जो आप कुछ भी अच्छा सा लिख के उनका नाम लगा सकते हो, जैसे कि भीमराव अंबेडकर जी हैं, अपने महात्मा गांधी जी हैं और ए पी जे अब्दुल कलाम जी हैं। तो अगर आपको कोई याद भी नहीं आया कि ये लाइन किसने कही है तो इन तीनों में से किसी का भी नाम लिख सकते हो, और कोई ऐसा कितने किसी को भी याद नहीं रहता इतना कि ये किसने कहा है, किसने कहा है, ठीक है। और जो मैटर है टॉपिक का वो अपने हिसाब से बनाना, मतलब अपने अकॉर्डिंग बनाना कोई, क्योंकि आप अगर यूट्यूब को फॉलो कर रहे हो कोई चैनल को, कोई ठीक है, किसी का भी चैनल फॉलो कर रहे हो यूट्यूब का, उसने एक टॉपिक लिखा, अब वो आप ही तो नहीं लिख रहे, वो कम से कम हज़ार बच्चे पढ़ रहे हैं उससे, तो वो जो हज़ार बच्चों का जो टॉपिक वो लिखेगा मैटर, वो सबका सेम होगा, ठीक है। तो जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो वो हज़ार बच्चे जब लिखेंगे, अगर वो सेम टॉपिक आ गया तो सबका मैटर सेम हो जाएगा, सेम हो जाएगा। फिर जब एग्जामिनर चेक करेगा तो फर्स्ट, फर्स्ट वाले को तो अच्छे मार्क्स दे देगा और बाकी आगे चेक करेगा सेवेंटी प्लस दे देगा, बाकी आगे चेक करेगा तो सबके सेम लगेंगे तो वही सबको फिफ्टी प्लस में दे देगा, ठीक है। तो इसलिए बोल रहा हूँ कुछ अपना जो मैटर बनाओ, कुछ अपनी तरफ से भी ऐड करना, कुछ बुक से भी करना, कुछ ऑनलाइन भी करना, कुछ यूट्यूब से पॉइंट वाइज बनाना, ऐसे नहीं मैच नहीं होना चाहिए, और अच्छा बनाना अपना कि आपको लगे कि हाँ मेरे को इतने मार्क्स इसमें मिल जाएंगे। मैंने भी ऐसे किया था, कुछ यूट्यूब से देखा था, कोई वीडियो से, कोई ऑफलाइन, कोई न्यूज़पेपर से, तो उसमें कहीं से भी कुछ आता था उस टॉपिक से रिलेटेड, तो वो मैं पॉइंट उसमें लिख लेता था, ठीक है। और जो लेटर का फॉर्मेट है वो अच्छे से देख लेना कैसे क्या आता है, और प्रिसाइज राइटिंग का भी देख लेना, क्योंकि ये आई थी CGL में आई थी 2019 में, प्रिसाइज राइटिंग ही आई थी। और लेटर भी, लेटर भी आ सकता है, लेटर एक आया था 2018 में आया था शायद, कि कंप्लेंट के लिए आया था, रेस्टोरेंट के पे बेस्ड था कोई, रेस्टोरेंट की कंप्लेंट करनी है तो उसके मैनेजर को आप कंप्लेंट करिए और लेटर लिखिए, ऐसा कुछ आया था। तो लेटर का फॉर्मेट भी ज़रूर देख लें और प्रिसाइज राइटिंग का भी देख लें कैसे क्या आता है, और टॉपिक भी अपने अपने हिसाब से लिखिए, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट्स कवर हो गए, बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर ऐसे ही चलोगे तो आप descriptive में बहुत अच्छे मार्क्स लेके आओगे। अब ये मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक देखे जो मुझे लगा कि आपको देख लेना चाहिए एक बार।
आपकी मर्ज़ी है देखना या ना देखना, बट एक बार इसको ज़रूर करके जाना। जैसे अभी डिजिटल इंडिया का बहुत चल रहा है, ठीक है, इंडिया में, और आप ऐसे टॉपिक सेलेक्ट करना, ठीक है, ऐसे टॉपिक सेलेक्ट करना जो पॉजिटिव वे में हो, ठीक है, जो करंट गवर्नमेंट है ना, जो करंट गवर्नमेंट है, जो पार्टी है, उसके पॉजिटिव वे में हो, ठीक है। टॉपिक ऐसे ही आते हैं जो पॉजिटिव में, गवर्नमेंट के पॉजिटिव में होते हैं वैसे ही टॉपिक आते हैं, अगेंस्ट में कोई टॉपिक नहीं आता, या उनने कोई योजना अच्छी की हो, और जो ऐसी योजना करना जो बहुत अच्छी चल रही हो, ऐसी योजना करना, ऐसी योजना मत करना जो फेल हो गई हो, ठीक है। तो ऐसी टॉपिक देखना जो पॉजिटिव में हो, जैसे कि ये डिजिटल इंडिया, ठीक है, पॉल्यूशन अभी बहुत हो रहा था अभी दिवाली के बाद, एजुकेशन सिस्टम कैसा रहा कोविड के बाद, कैसा रहा पहले, कैसा रहा, ठीक है, इसमें भी है। स्पोर्ट्स इन इंडिया, स्पोर्ट्स में भी बहुत इंडिया का क्या है तो वो भी आप देख लेना। फिट इंडिया प्रोग्राम भी चलाया था, योगा डे भी चलाया था। हाँ, गवर्नमेंट स्कीम के ऊपर आ सकता है टॉपिक, योजनाएं जो मोदी जी ने योजना चलाई है बहुत सारी उनके, जैसे कि लाइक स्वच्छ भारत अभियान, ठीक है, तो ऐसे ऐसे ही उज्ज्वला योजना, बहुत सारी योजना कब हुई, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कहाँ से हुई, कहाँ कब हुई, सब पॉइंट्स रिमेंबर रखना, ठीक है। और टोक्यो टोक्यो ओलंपिक हुआ था अभी, तो भारत का प्रदर्शन उसमें कैसे रहा टोक्यो ओलंपिक में, और टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिलाओं का प्रदर्शन। तो इसमें आप अगर आप पढ़ोगे नहीं ओलंपिक के बारे में तो आप सिर्फ ऐसे ही लिखे आओगे उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया ये, और आप सबके नाम याद रहेंगे तो आप मेडल वगैरह भी लिखोगे तो बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है उससे कि इसने इतने मेडल जीते, इंडिया ने टोटल इतने जीते, इंडिया का स्थान क्या रहा, टॉप पे कौन रहा, ठीक है, और इससे आगे वाले युवाओं को क्या असर पड़ेगा इस पर जितने मेडल जीते हैं, तो वो सब पॉइंट अच्छे अच्छे लिखना। और एक जो फ्रीडम फ्रीडम ऑफ स्पीच भी आया था, शायद अभी आया था 2019 में, आ, तो इस पर लिखा था मैंने और अच्छा आया था फ्रीडम ऑफ स्पीच। तो इसमें आपको आर्टिकल वगैरह याद होने चाहिए और कुछ कब क्या हुआ ये सब याद होना चाहिए, तो मार्क्स अच्छे मिलते हैं। और इनोवेशन क्या क्या हो रहा है गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट कौन कौन से इनोवेशन, जैसे मेक इन इंडिया है, कुछ क्या क्या इनोवेशन हो रहा है इंडिया में, तो उससे रिलेटेड भी आ सकता है, पूछ सकते हैं। वुमेन एम्पावरमेंट के बारे में पढ़ लेना और टूरिज़्म के बारे में पढ़ लेना, क्योंकि कोविड के बाद टूरिज़्म पे बहुत इफेक्ट पड़ा है, तो टूरिज़्म के बारे में पढ़ लेना। और इंडिया में कोविड वैक्सीनेशन प्रोग्राम कैसा रहा उसके बारे में पढ़ना, हेल्थ सेक्टर पढ़ लेना इंडिया का, और वर्क फ्रॉम होम के बारे में पढ़ लेना, एडवांटेज डिसएडवांटेज। फाइव जी भी आने वाला इंडिया में आ गया फाइव जी, तो उसके बारे में पढ़ लेना। आत्मनिर्भर भारत स्टार्ट किया था मोदी जी ने कोरोना के टाइम पे, तो उसमें पढ़ लेना। और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कैसी है अपनी नई, वो पढ़ लेना। प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, बहुत स्टेशनों का भी प्राइवेटाइजेशन हो गया है, तो वो उसके बारे में पढ़ना। ट्रेनों का भी हो चुका है, ठीक है। कोविड नाइन्टीन इंडिया में कैसा था, इंडिया ने कैसे उससे फाइट करी, ठीक है, और क्या क्या हुआ और क्या क्या योजनाएं आई इस टाइम पे, ठीक है। ये बहुत अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो करंट में चले, वही लेके आऊँ मैं। इंडिया सिनेमा से, इंडियन सिनेमा से कुछ कर लेना, कुछ आ सकता है, ये बहुत अच्छा है। अब देखो मैं बताता हूँ आपको टॉपिक तो ये न्यूज़पेपर में आया था, तो ऐसे आप टॉपिक न्यूज़पेपर पढ़ते रहना, या तो आपको इंग्लिश में पढ़ना, इंग्लिश में पढ़ना, हिंदी में पढ़ना, हिंदी में पढ़ना, ऐसे टॉपिक आते रहते हैं। जैसे अभी आया था कि वायु प्रदूषण हम कैसे कम करें वायु प्रदूषण, तो ये टॉपिक देखो ये अभी न्यूज़पेपर में आया है और ये आपसे पूछ सकते हैं हम कैसे कम करें वायु प्रदूषण, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहते हैं, न्यूज़पेपर देखते रहना। अब देखो इन पे सब आपको पूरा, अगर आप इसको पढ़ोगे तो गांव में भी शहरों जितना प्रदूषण हो रहा है, इतने लाखों की मौत हो चुकी है और सौ शहर इसमें ऐसा आ चुके हैं। इन बातों का समझाना होगा, समझना होगा कि इन बातों को, ठीक है। तो वही टॉपिक में क्या होता है, पहले तो टॉपिक होता है, इंट्रोडक्शन होता है, फिर उसका मैटर होता है, फिर एंड में कंक्लूज़न होता है पॉजिटिव, ठीक है। तो वो सब ऐसे टॉपिक में देखो इसमें सब लिखा है क्या क्या अभियान चलाया सरकार ने, क्या क्या चलाया, व्यक्तिगत तौर पे आपको क्या करना चाहिए। तो ये करंट का टॉपिक है वायु प्रदूषण, तो ऐसे टॉपिक आ सकते हैं, इसलिए मैंने सोचा ले लेता हूँ न्यूज़पेपर की कटिंग। और देखो ये डिजिटल क्रांति, ये भी पूछ सकते हैं, डिजिटल क्रांति, भारत में डिजिटल क्रांति। तो ये सब जो जो कर रहा है भारत, ये जो आपको सब याद रहना चाहिए क्या क्या नई नई चीज़ें हो रही हैं। तो आप करंट के टॉपिक पे अगर आप लिखोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ये कुछ अच्छे टॉपिक थे तो मैंने ले लिए। और बुक देखेंगे कि आपको बुक कौन सी यूज़ करना है, अगर आपको लेना है बुक तो, नहीं तो आप यूट्यूब से करोगे, ऑनलाइन करना है तो ऑनलाइन भी कर सकते हो, ऑफलाइन करना हो तो ऑफलाइन। वैसे तो ऑफलाइन ज़्यादा अच्छा रहता है, ऑनलाइन में टाइम वेस्ट बहुत होता है। अगर आप ऑनलाइन स्किप करोगे, वैसे आप मैथ इंग्लिश वगैरह करते हो तो वो ऑनलाइन कर सकते हो, बट descriptive के लिए ऑफलाइन ही ज़्यादा बेटर है। अब इसमें देखो निबंध दृष्टि आती है ये, ठीक है, दृष्टि द विज़न वालों की, ये आईएएस के लिए आती है, ठीक है। तो इसमें टॉपिक बहुत अच्छे अच्छे हैं, ये थोड़ी पुरानी है, 2018 की है, अभी करंट की भी आ चुकी है। हाँ, निबंध से 2019 की आईएएस की भी है, 125 इसमें सेट होते हैं सब में, और जो जो टॉपिक आए हुए हैं उसमें पूरा दिया होता है और कुछ से एसएससी में आ जाता है। तो ये आप इसको आप फ्लिपकार्ट से भी ले सकते हो, फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है और अमेज़ोन पे भी अवेलेबल है, ठीक है। तो दोनों से ले सकते हो, अच्छी बुक है और आपके आगे भी काम आएगी कभी भी, ठीक है। तो ले सकते हो बुक, सेकंड हैंड बुक भी ले सकते हो अगर आपको नहीं परचेस नहीं करना तो। अब इसके अंदर देखो ऐसे टॉपिक दिए दिए होते हैं, जैसे दो हज़ार अठारह के टॉपिक दिए हुए हैं कुछ, 2017 में क्या टॉपिक है सब दिए हुए हैं, ठीक है। और ये कुछ दिए हुए हैं टॉपिक, टॉपिक तो इसमें बहुत है। अब देखो इसमें जैसे वुमन एम्पावरमेंट पे दिया है, योगा पे दिया है, एजुकेशन, एजुकेशन इन इंडिया, स्वच्छ भारत, और इसमें देखो हाँ, महिला सशक्तिकरण, बलात्कार क्यों और कब, धर्म और नैतिकता, सहयोगी या विरोधी, भारतीय फिल्मों में महिलाओं की स्थिति, अच्छे अच्छे इसमें दिए हैं टॉपिक, भारत की समकालीन संस्कृति, वास्तविक शिक्षा क्या है, तो अच्छे अच्छे टॉपिक दिए हैं। और नीचे इनमें इसमें ये भी दिए हैं, देखो इनमें महापुरुषों के व्यक्तिगत से भी जुड़े, जैसे भीमराव अंबेडकर अंबेडकर जी के बारे में, तुलसीदास, बुद्ध, टैगोर, विवेकानंद, गांधी जी, महावीर, तो सबके बारे में कुछ ना कुछ दिया। आ सकते हैं टॉपिक, पूछ सकते हैं, तो एक बार आप पढ़ सकते हो।
अच्छे टॉपिक दिए हैं। तो ये बुक आप ले सकते हो अगर आपको अच्छे से तैयारी करनी है तो अच्छी बुक है, काम आएगी। नहीं तो कोई आसपास हो आईएएस वाला जो तैयारी कर रहा हो आपका भैया वगैरह, तो उनसे आप मांग लो कुछ टाइम के लिए, तैयारी करके वापस दे देना, ठीक है ना। और ये देखिए मेरा स्कोर कार्ड है, ये मेरा नाम है देखिए नवदीप, और ये मेरा स्कोर कार्ड है। तो आप इसमें देखिए, ये देखिए मेरे 72 मार्क्स आए थे, ठीक है। और ये मेरा फाइनल स्कोर है, ये 72 मार्क्स है, तो लगभग 236 के लगभग हो रहा है। तो ऐसे ही मार्क्स आपको भी लाना है, तो जो मैंने स्ट्रेटजी बताई वो आप फॉलो करिए। और आपको वीडियो अच्छा लगा हुआ है तो लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे ही आपको स्ट्रेटजी मिलती रहेंगी और प्रैक्टिस के लिए वीडियो भी मिलते रहेंगे। Thank you very much, ठीक है।